तो हेलो गाइस वेलकम बैक टू माई गेमिंग यूटूब चैनल पोजन गेमर्स तो गाइस यार आज के स्वीडियो में हम लोग करने वाले है डबलू डबलू इटू के का यार गेम प्लेइ जो की बहुत ही मज़िदार होने वाला है आप लोग से मैं बस एक ही चीज़ का तो इस मोड में हम लोग खेने वालें एक मैच जो की होगा यार ब्रॉक 네स जो की बहुत थी कमाल का मैच है तो चले यार मैच को स्टार्ट करते बिना कुछ बकवास किये तो हमलोग यह केज मैच होगा और एक तरफ होंगे Brock Lesnar जो कि हम लोग लेके खेलेंगे Brock Lesnar को और सामने के साइड होंगे Roman Reigns जो कि बहुती कमाल के प्लेयर हैं दोनों के दोनों और W2B में लोग धमाल मचाते हैं तो चलो यार हम लोगों ने स्टार्ट कर दिया SmackDown में होगा यह मैच और जो है मैच स्टार्ट हो गया आप लोग से मैं अभी कहता हूँ यार कि चैनल को सब्स्राइब करके और वीडियो को लाइक कर दो क्योंकि ऐसे और वीडियो मज़िदार देख ली है तो चैनल को सब्स्राइब लोग करना ही पड़ेगा गाइस मैं आपको एक बात इस गेम का बताना चाहता हूँ कि यह जो गेम है यह करीब आज से 5-6 साल पहले जो है रिलीज हुआ था तो उस समय के ही इस समय एरीना और सूपर स्टार हैं उसी समय के जो उस समय जैसा एंट्री होता था सूपर स्टारों का एरीना होता था वैसा यह आज का लेटिश नहीं है तो आप खुद देख से तो अपने स्क्रीन पे कि जो आज से 5-6 साल पहले जैसा स्मय क्डाउन होता था रॉष्टर था बिड़बलीक है वैसा एक दिखा रहा है तो कोई बात नहीं है गाईस चले यह जो है मैच जो है श्टार्ट हो गया और एंट्री हो रहा है हमारे दवीश्ट और ब्रॉक लेस्ट कर देख सकते और कितरे टॉष्ट यह देख सकते गया द शील्ड जो है ठीब सॉंग प्ले हो गया तो उससांवे जो है गाईस यह ज्ट यह दम सॉंग आ रहा है तो रोमर रेंग्स जो है जो है जो है जो है तड मकिन करने वाले हम लोग श्टार्ट तो अभी वीडियो को लाइक कर दो अगर नहीं किया है तो टो गाइस है मैच जो है श स्टार्ट हो रहा है देख सकtechों स्मैकड़ाम का एरीना है तो चलो अब दौन के उस प्यार देंगे अरे यार बच चलो एक कोशिश कोरेंगे इस पहर देने का अरे फिर से बज़ गया दैत ते लिके लेकिन एक कोशिश और एक कोशिश और और इस बार स्प्वेयर दिये दिये रोमर रेंज को उनीक अस्पेशल मूव उनको दे दिया गया लेकिन रोमर नहीं चाहर इतना जर्दी खड़े हो गया और एक उड़के पंच मारा पंच था नहीं चलो चलो लेकिन अभी हम लोगों को यार बहुत सारा अटाइक देना है रोमर रेंज को अभी हम लोगों ने एक अटाइक दिया आप गाईफ जानते हो रोमर ब्रॉक लेसनर का जो स्पेशल मूव है सूप्लैक्स तो यह एक पहला सूप्लैक्स जर्मन नेचर मूव आगया जिसको हम लोग कहते हैं सूप्लैक्स सीटी और हम लोगों ने पावर बढ़ा रहे हैं और एक ग्रोमर ने इसको सूप्लैक्स सीटी बहुत ही मज़ेदार हो चुका है अब यह गेम चलो रिंग से निकलने का खुश करते हैं रहे यार रोमर रिंग कुणा डेने का खुशिश किया था लेकिन नहीं दे पाई यार हो रहा है और इस मृक्श से ड़ा रहा है क्या यीट पर दिखो फिर से गिरा तया यह तो चलो फिर से खुछ जर्मन सुप्लैक्स दिने का खुशिश करेंगे और एक उड़ा के पीछे के तरफ फेका रोमर रेंज को तो चलो अभी फिर से गाइज हम लोग का जो है सिगनेचर मूव आएगा और फिर से फिनिशर भी आएगा जिसको हम लोग कहते है एस फाइफ और य मेलती से गाइज हर चड़ गया उसके उपर देखे वह हाड़िया मैं फालतूँ ऊट्फी अगेरेंगा जमीन पर अरे यार फिर से मार रहा है यार क्या ब्रॉकलेशनर नहीं काम कर रहा है इतना जल्दी ठक गया ब्रॉकलेशनर यार चलो उसको गिरा दिए अब चलो चलो एक और बढ़िया सा और यार क्या हो रहा यार गेम में हडाना है रोमर रेंज को ऐसे रोमर रेंज बहुत ही गजब का रशलर है इसलिए इसको अरणा थोड़ा मुशक्किल है और हम लोग ने फेकए उसको और एक बढ़िया उसको कूदा उसको पर और का है सिगनेचर मूव गया जिसको कहते हैं WWE F5 आप लोग देखे हो गए WWE देखता तो F5 जानते हो गए कितना खतरनाग मूव है Brock Lesnar का तो Brock Lesnar जो है ने उठा लिया है रोमर रेज को और पावर हम लोग बढ़ा रहे हैं और एक सूप F5 को जापका अब गाइस हम लोगों ने जो है F5 दे दिया है अब हम लोग निकलने का कोशिश करेंगे अब मैच लंबा जयेगा तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्रीज आर इस वीडियो पर क्लाइक कर देना चैनल को शब्स्राइब कर देना ऐसी ओर शड़िश में क्लव colourage करतासू को एक सद्रूफ harvest और वीडियो देखने के लिए प्लीज जार सपोर्ट करो और चलिए गाइज अब क्या बोलू मिलेंगे नेश वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई जय हिंद बंदे माई